भारत की पांच स्टेट्स में इलेक्शन का प्रोसेस जारी है और इसी कॉन्टेक्स्ट में हमने कर्नाटका में देखा कि एक हिजाब का, बुरका का एक सिलसिला हुआ जिस पे प्रोटेस्ट भी कुछ हुए, लेकिन वो एकदम से हुए, अब एकदम से रुक भी गए हैं। लगता है कि ये पॉलिटिकल कार्ड कोई चल नहीं रहा, हमें कनाडा में बैठ के ऐसा ही लग रहा है। और इसके साथ साथ आज के शो में बातचीत होगी मुसलमानों के जो रिश्ते हैं अपने देश भारत के साथ, वो कैसे हैं और कैसे आगे बढ़ेंगे। मेरे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं बहुत ही नामी गिरामी हस्ती जनाब Firoz Bakht Ahmed साहब, जो दिल्ली से इस वक्त वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। सर, आपको खुशामदीद कहते हैं कि लगता है हमें कनाडा में बैठ के जब हम भारत का पॉलिटिकल सिनेरियो देखते हैं तो वहाँ पे पॉलिटिकल जैसे गिम्बिट्स होते रहते हैं, तो कर्नाटका में जो कुछ हुआ वो पॉलिटिकल गिम्बिट्स था या कोई बहुत ही जेन्युइन केस था?
जी। हाँ, नहीं देखिए, मैं इसको दोनों तरह से डिस्क्राइब करूँगा ताहिर भाई, चूँकि आपका जो चैनल है, बहुत ही ज़िम्मेदार चैनल है और टैग को हिंदुस्तान में तो देखा जाता है, हिंदुस्तान और कनाडा के अलावा पूरे यूएस में और आपका मिडल ईस्ट के अंदर, यूके में और ईरान में, पाकिस्तान, बांग्लादेश, जहाँ-जहाँ उर्दू जानने वाले लोग रहते हैं, वहाँ हर जगह देखा जाता है। तो मैं आपके चैनल के ज़रिए चंद निहायत ही अहम बातें इस सिलसिले में करना चाहूँगा। ये जो अ, कर्नाटका का केस हुआ, जो बच्चियों के हिजाब का केस है, जिसको कुछ लोगों ने मिलके अज़ाब सा बना दिया बना दिया है। बेसिकली कुछ नहीं था, <clears throat> ऐसा था it was just a coincidence और वो क्या कोइंसिडेंस था कि स्कूल में कुछ ना कुछ रूल्स रेगुलेशन देखिए स्कूल में आप भी पढ़े हैं, हम भी पढ़े हैं। स्कूल कॉलेजेस में कोई ना कोई रूल रेगुलेशन रोज़ाना ही सर्कुलर आता रहता है, कुछ स्टूडेंट्स के लिए, कुछ स्टाफ, टीचर्स वगैरह के लिए। तो उसी तरह से स्कूल वालों ने एक ड्रेस कोड बना के भेजा और उसमें अ, उन्होंने ये कहा कि जो मुस्लिम बच्चियां हैं यहाँ क्लासरूम में हिजाब लगा के आती हैं, सो वी फील के ये एक सेक्युलर इंस्टीट्यूशन है and hijab is a part of some religious activity amongst the Muslims, so you should avoid wearing hijab.
तो ये इस तरह से शुरू हुआ। इसमें मैं नहीं समझता कि कोई जैसे BJP के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि जी इन्होंने इलेक्शंस चल रहे हैं 5 स्टेट्स में, उसको पॉलिटिसाइज़ करने के लिए, कम्युनलाइज़ करने के लिए इन्होंने ढूँढ-ढाँड करके हिजाब कंट्रोवर्सी जो है इसको इन्वेंट किया। एब्सोल्युटली फ़ाल्स, बिल्कुल गलत है बात। देखिए हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क है और हिंदुस्तान के अंदर बारहमासी कहीं न कहीं इलेक्शन, कोई बड़ा इलेक्शन एमपी वाला होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का, कोई छोटा इलेक्शन होता है एमएलए का होता है, कोई उससे भी छोटा कॉरपोरेशन के इलेक्शन है, तो ये चलते रहते हैं। अब ये इंसिडेंटल था, उन्होंने अ, देखिए मैं एक चीज़ और बताऊँ, ये हिजाब की शायद इसलिए कंट्रोवर्सी उठी कि एक जैसे पीएफआई है इंडिया में, एक पीएफआई कम्युनल ग्रुप माना जाता है और उसी तरह से उसका एक स्टूडेंट विंग है सीएफआई, राइट? और ये सीएफआई वाले लोग ऐसा लगता है कि जो ये बच्चियाँ थी उनके कॉलेज में गए और उनसे उन्होंने कहा भाई आपको दीनदार होना चाहिए, आप तो जीन्स में रहती हैं, टॉप्स में रहती हैं, इधर-उधर फिरती रहती हैं। तो कहीं न कहीं इस वजह से शायद एक ड्रेस कोड की ज़रूरत पड़ी, वरना तो इतने सालों से बच्चियाँ हिजाब लगा के जा ही रही थी। लेकिन जब ड्रेस कोड आ गया, एक यूनिफ़ॉर्म आ गई स्कूल की, कॉलेज की, तो मेरा ख़्याल ये है कि इन बच्चियों को बजाय इसके कि एक खन्नासा दिमाग में आ जाता, एक ईगो प्रॉम प्रॉब्लम बना लेती, इन्होंने उसको एक इश्यू बना लिया और <clears throat> अ, हालाँकि स्कूल के स्कूल का जो मैनेजमेंट था उसने इन अ, बच्चियों के माँ-बाप को बुलाकर एक साइन भी करा लिया था कि देखिए अ, हम एक कॉमन ड्रेस कोड हम बना रहे हैं, ना तो यहाँ कोई भगवा पहन के आएगा, ना कोई इस तरह से अ, घूंघट लगा के आएगा, सारी चीज़ें ना हिजाब। तो the parents accepted that. Parents वापस गए होंगे तो उसका कुछ अ, वो हुआ होगा डिस्कशन समाज में। तो वो लोग जो कम्युनली बड़े अ, आउटरेज्ड रहते हैं और they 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 you know keep on searching some uh, certain things कि उनको किस तरीके से अ, उनको स्नोबॉल किया जाए, रेडिकलाइज़ किया जाए, कम्युनलाइज़ किया जाए और हिंदुस्तान के अंदर अ, you know उसको अ अ, अनस्टेबल किया जाए। ऐसे लोग अब ये कोई बहुत बड़ा इश्यू नहीं था। मैं समझ रहा था कि अगर बच्चियों से कहा गया कि भाई हम सेकुलर इंस्टीट्यूशन है, nothing religious will be followed. अच्छा वो बच्चियाँ स्कूल के कंपाउंड तक तो हिजाब लगा के आती नहीं, बुर्क़े में भी आती थी। ये सारा एक सिस्टम उनका चल रहा था। और जब कॉलेज ने कुछ सोच समझ के ये कहा कि भाई आप हिजाब हिजाब क्लासरूम में उतार के बैग में रख लीजिए। It was not a very big issue. ये कोई बहुत बड़ा एक अज़ाब नहीं था जिसको अज़ाब बना दिया गया। और मैं मैं शुरू से इसको फ़ॉलो कर रहा था। मैंने बच्चियों को ये भी समझाया कि देखिए ऐसा है, कि आप अब आज तो मेरे ख्याल से 46 डेज़ हो गए उनको। 46 डेज़ में जब कोर्ट का भी ऑर्डर आ गया, now we saw कि उन्होंने हिजाब को उतार के they started attending the classes. यही बात शुरू में हो जाती, the matter would have been settled in 2-3 days. इन बच्चियों का बड़ा ज़बरदस्त नुकसान हो गया और हमें पता है बतौर टीचर्स, हमें पता है बतौर स्टूडेंट्स कि 10 मिनट भी क्लास, 15 मिनट भी एक बच्चा लेट हो जाता है तो कितना लॉस हो जाता है। इन बच्चियों के 45-50 डेज इतने बर्बाद हो गए। I hope they they cover it. तो ये बहुत ही एक फजूल चीज हुई, पूरी सोसाइटी को, पूरे मुआशरे को इस चीज ने कम्युनलाइज कर दिया, रेडिकलाइज कर दिया and Muslims were further brought under scanner very unfortunately. Tahir भाई।
फिरोज भाई ये बताइए कि अब बच्चियाँ कंप्रोमाइज़ कर गई हैं कर्नाटका के स्कूलों में, कॉलेजों में कि भाई ठीक है हम हिजाब नहीं पहनेंगे जब स्कूल आएंगे, क्योंकि ये स्कूल का यूनिफॉर्म है, कॉलेज का यूनिफॉर्म है। लेकिन ये जो इतना पॉलिटिसाइज हुआ और हमने देखा कि चंद बच्चियां थीं जो हिजाब लेती थी ओरिजिनली, अब वो एकदम से दर्जनों हो गई और मुल्क भर में एक एकदम से प्रोटेस्ट शुरू हो गए, तो उस पर पीछे सारी पॉलिटिकल पार्टियां आ गई। तो ये क्या जो स्टेट इलेक्शंस हो रहे हैं उसका एक फैक्टर है, और ये कार्ड जो चलाना चाहा ऑपोजिशन की कुछ पार्टियों ने वो नहीं चला, तो उन्होंने कहा ठीक है चलें अब भूल जाएं, अब बच्चियां हिजाब के बगैर दोबारा चली जाएं क्लास में।
हम्म। ये आपने ताहिर भाई बड़ा इंपॉर्टेंट और बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल किया है, बताऊंगा मैं क्यों। देखिए, अब तो इशू is almost finished. क्यों? क्योंकि जो कोर्ट, हिंदुस्तान के कोर्ट्स जो हैं बड़े एफिशिएंट हैं और उनकी उनकी बड़ी बात है पूरे सिस्टम के अंदर। कोर्ट जो कह देता है उसको सर आंखों पर रखा जाता है, हर कम्युनिटी उसको सर आंखों पर रखती है ताहिर भाई। तो कोर्ट ने जब कह दिया कि भाई you know nothing religious in a secular institution, और हिजाब का कोई, हिजाब बेसिकली देखिए आप मुझसे ज़्यादा बेहतर कुरान आपने समझा होगा, जाना होगा, ट्रांसलेशन पढ़ी होगी। हिजाब का, बुरक़े का कोई जिक्र कुरान में नहीं है। मैं बहुत छोटा सा आदमी हूँ और मुझे कहते हुए डर भी लग रहा है, लेकिन जो मैंने उलेमा हजरात से और कुछ उलेमा का मतलब है जो आ, मतलब मौलाना आज़ाद की तरह आ, हर चीज़ को सही तरीके से समझते थे, इस कुरान की और इस्लाम की स्पिरिट को सही तरीके से समझते हैं, उन्हों उनका ये कहना है कि लफ्ज़ हिजाब हो गया, अगर इसका जिक्र है भी तो ये महज आ, मतलब एक ऐसा हिजाब है जो आंखों का हिजाब है, ठीक है, कपड़े का हिजाब से कोई लेना देना नहीं है कुरान के अंदर। बुर्का तो जो तुर्की की बिजेंटीन जो वो थी आपकी आपका सिस्टम था जो उनकी हिस्ट्री थी वहाँ से आया, बुर्का वहाँ से आया था। Burqa is also not a part of you know Quran और एनी हदीस। हाँ, ये ज़रूर है देखिए कि जो ख़वातीन हैं अपने जिस्म के उन आज़ा को कि जो दूसरे के अंदर कोई शहवत पैदा ना करें, उनको ढक के रखना है। ये तो हर रिलीजन में होता है, ये तो क्रिश्चियनिटी में भी है, सिखिज्म में भी हर जगह है, उसी तरह से इस्लाम में भी है। लेकिन hijab is not considered to be a core value of Islam, Islamic tenets. इस्लाम के पांच टेनेट्स हैं, वो हम सारी दुनिया को पता है, जिसमें नमाज है, हज है और उसके अलावा आप ज़कात देते हैं। पांच टेनेट्स जो हैं वो तो हैं हैं। लेकिन जो हिजाब है it is not an essential और कोर वैल्यू। जिस तरीके से हमारे सिख भाइयों की टर्बन, टर्बन, किरपान और केश, केश मतलब बाल, ये तीन चीजें उनकी मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये इसेंशियल कोर और प्रिंसिपल वैल्यूज मानी जाती हैं। इसलिए कई लोग ये भी कहते हुए दिखे होंगे इस कंट्रोवर्सी के दौरान, अरे सिख पगड़ी पहन सकते हैं तो हमारी बच्चियां हिजाब क्यों नहीं पहन सकती, ठीक है। तो ये मतलब उन लोगों को पता नहीं था, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये लिखा है कि हमारे सिख भाई जो हैं वो अपने जो है पगड़ी पहन सकते हैं। बी आर अंबेडकर साहब ने जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा था उसकी गालिबन उसके शेड्यूल उनतीस की उनतीस के सब पार्ट एक, सब पार्ट वन और सब सब पार्ट सी में ये चीज मेंशन्ड है। हमारे यहाँ ठीक है, मतलब आर्टिकल हिंदुस्तान के 14 से लेके उनतीस तक जो भी हैं, थर्टी थर्टी तक जो भी हैं, उसमें सब है, हम अपनी जबान इस्तेमाल कर सकते हैं, अपना पहनावा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन there is a condition, ठीक है। टेक फॉर एग्जांपल, मतलब अब अगर डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर्स कहें जी हम ग्लव्स नहीं पहनेंगे, हम बुर्का, हम नकाब पहन के ऑपरेशन करेंगे, this is not possible. बड़ा इंटरेस्टिंग मैं आपको किस्सा बताता हूँ, मुझे पता नहीं है आपने सानिया मिर्जा का नाम सुना है, हैदराबाद की एक लॉन टेनिस प्लेयर हुआ करती हैं, इंडिया का बड़ा नाम उन्होंने किया है लॉन टेनिस में। उनके खिलाफ एक फतवा दे दिया गया था तकरीबन आठ नौ साल पहले कि भाई ये स्कर्ट में खेलती हैं, ये गैर इस्लामी है और इनको बुर्क़े में, नकाब में या टांगों के ऊपर कोई पजामियाँ पहन के कुछ कवर करके ऐसे खेलना चाहिए। तो ये बड़ी अजीब चीज़ है। इस्लाम जो है अपने आप में it's a scientific religion, it is the last religion, last of all faiths, और ये बहुत ही मतलब जैसे कहते हैं ना, मतलब नेचुरल रिलीजन है, उसको फितरत है, फितरत का एक मजहब है। हम ये नहीं कहते it is the best religion, जो ये कहते हैं बेस्ट रिलीजन है, वो बड़ा they are on a very dangerous ground उसको दिखाना पड़ेगा। अगर मैं कहता रहूँ गोरा साहब आप कहते रहे, आप भी मुस्लिम हैं, Islam is the best religion. अरे who are we to say Islam is the best religion? For a Sikh, Sikhism is the best religion. So we should not say that. We should prove this in terms of our actions. कि सामने वाला कह रहे क्या मियाँ जी क्या क्या किरदार है इनका, अरे क्या ईमानदारी है। सो, ये चीजें हमारे Prophet Muhammad peace be upon him आपके अंदर थी, लेकिन हमने तो आपकी सारी अच्छाइयों से यू टर्न कर दिया है, जिसकी वजह से Islam and Muslims are under scanner है। आखिर में स, स, आपके सवाल का जवाब देते हुए मैं कहूँगा कि पाँच इलेक्शंस में, पाँच स्टेट्स में जो इलेक्शन है, वो, वो ऐसा समझा जा रहा है कि बीजे ने BJP ने इसको या RSS ने इसको खोज के और निकाला है। RSS और BJP ने इसको खोज के नहीं निकाला। It was a mere dress code by a school और इसको खोजा है, इसको इसको फोकस किया है जो कम्युनल एलिमेंट्स हैं, जो फ्रिंज एलिमेंट हर जगह होता है, मुसलमानों में भी है, हिंदुओं में भी है, ईसाइयों में भी है, ठीक है। आयरलैंड में हमने देखा कितना टेररिज्म था, अब तो खैर एवरीथिंग is peaceful there. तो कुछ हमारी कम्युनिटी के कुछ इंटेलेक्चुअल्स भी थे उसमें, पढ़े लिखे अच्छे खासे डिग्री याफ्ता लोग भी थे जिन्होंने बड़े बड़ी डिग्रियाँ हासिल करी हैं, और कुछ क्लैरिक्स भी थे। उन्होंने इसको, इस इशू को, हिजाब के इशू को अजाब बना दिया और ये कहा कि BJP पे इल्जाम लगाते हुए कहा ये तो इलेक्शन हो रहा है इसलिए BJP इसको रेडिकलाइज कर रही है। एब्सोल्युटली रॉन्ग, कोई इसका बेसिस नहीं है। इसको ऐसे ही लोगों ने, जैसे इसमें हमारे दोस्त ओवैसी साहब भी हैं एंड the ilk of Owaisi साहब, उनके जैसे और लोगों ने इसको तकरीबन तकरीबन उसको पूरा रेडिकलाइज कर दिया, शोर शराबा मचा दिया। अब खामा खाई की कोई चीज, हिजाब का कोई इतना लेना देना नहीं है और स्कूल में बच्चियाँ बुर्का हिजाब सब पहन के आ रही, थोड़ी देर क्लास में अगर उसको उठा के रख दें। अच्छा, दूसरी चीज मैं कहूँ, हिंदुस्तान में तकरीबन 50% मुस्लिम बच्चियाँ जो हैं वो बुर्का नहीं पहनती, ना वो हिजाब पहनती हैं। ठीक है, मर्जी है। Prophet Muhammad peace be upon him, आपने भी आ, मुस्लिम बच्चियों को बड़े राइट्स दिए थे। एक एक दफा ईद का मौका था तो आप अपने घर जा रहे थे, तो घर जा रहे थे तो वहाँ बच्चियाँ आपकी नवासियाँ थी और भी बच्चियाँ थी उसमें, तो वो गाना गा रही थी ईद की खुशी में। आपको देखा, अरे ये तो मतलब Prophet Muhammad peace be upon him, आप आ रहे हैं, डर गई, हौल गई, बिल्कुल सकते में आ गई कि अब हमें अब हमें डांट पड़ेगी, अब हमें टोका जाएगा, हमसे सवाल पूछा जाएगा कि तुम क्यों गा रही थी, ये तो गैर इस्लामी।
जब Prophet Muhammad peace be upon him आप उन बच्चियों के पास गए, आपने उनके सर पे हाथ रखा और आपने बच्चियों से कहा, आप आप गा रही हैं, आप गाइए और मुझे भी खुशी हो रही है आपकी खुशी में और आप मज़ीद और बेहतर गाइए। तो ये तो ये तो हमारे हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार था। क्या हम उस किरदार पे चल रहे हैं? हमने दबा के रख दिया इन बच्चियों को। हिंदुस्तान में अभी यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं आया, कभी भी आ सकता है, ठीक है? अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड आ गया तो उसमें उसके लिए भी अभी से जो है ये कहा जा रहा है कि इसमें मुस, मुस्लिम ख़वातीन पीसी जाएंगी। मुस्लिम ख़वातीन को कोई नहीं पीस सकता इस दुनिया में, कोई हिंदू, सिख, ईसाई नहीं पीस सकता। अगर उस उसके साथ नाइंसाफ़ी कर रहा है तो खुद मुस्लिम मर्द नाइंसाफ़ी कर रहा है, उसको पूरा हिस्सा नहीं दिया जाता जायदाद में, उसके उसको पढ़ने से रोका जाता है कि पढ़ने जाएंगी स्कूल कॉलेज में और अगर ये आर्किटेक्चर करेंगी, ये प्रोफेसर बनेंगी, ये प्लेयर बनेंगी, क्रिकेटर बनेंगी, पायलट बनेंगी, तो यह है कि कहीं ना कहीं इनके किरदार में कमी आएगी। तो ये सब खुराफाती बातें हैं, इन इन इन, इन इनकी कोई बेसिस नहीं है ताहिर भाई।
बात ये करना चाहते हैं कि अब ये जो एकदम से शोशा उठा और ये शोशा अब बैठ भी गया है एकदम से। मैं इसी कॉन्टेक्स्ट में जानना चाहूंगा कि ये BJP का भी नहीं था, ये बल्कि ऑपोजिशन को सूट करता था। इस वक्त इलेक्शन चल रहे हैं, यूपी के इलेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं BJP के लिए भी, दूसरी सियासी पार्टियों के लिए भी। जो ख़वातीन हैं यूपी के, यूपी की जो ख़वातीन हैं, उनका ये ख्याल है कि योगी आदित्यनाथ जी ने बहुत सिक्योरिटी फराहम की, क्योंकि वो सिक्योर नहीं थी, यूपी के ऐसे हालात नहीं थे तो लोग वहाँ पे ख़ास तौर पर बच्चियाँ, औरतें सिक्योर हों। जब से उनकी सरकार बनी है बहुत सिक्योर है हालात, अब फिर री इलेक्ट होने जा रहे हैं। तो ख़वातीन जो मुस्लिम बच्चियाँ ख़ास तौर पर यूपी में जहाँ मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद है, वो क्या महसूस करती हैं इस प्रोपेगेंडे को, हिजाब प्रोपेगेंडे को, क्योंकि वो तो अपने आप को सिक्योर महसूस करती हैं। क्या आपको लगता है कि वो फिर से योगी जी को वोट देंगी?
देखिए, मैं ताहिर भाई, जो सिक्योरिटी का मसला है, मामला है, उसमें मैं शुरुआत इस तरह से करना चाहूँगा कि इसमें कोई दो राय नहीं है कि योगी आदित्यनाथ की सरकार में जो है हर हर खातून को, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, किसी भी मज़हब की हो, उसको सिक्योरिटी अच्छी खासी फराहम है, ठीक है? और सिक्योरिटी के अलावा मुस्लिम ख़वातीन वज़ीर आज़म मोदी की भी और उनकी पूरी टीम की भी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने जो ट्रिपल तलाक थी, जो कि तलाक बिदत दी जाती थी कि तीन बार लफ्ज़ तलाक बोल दिया और बाल बच्चेदार औरत को घर के बाहर बिठा दिया, खाने में नमक तेज़ हो गया, उसने साड़ी पहन ली, वो मार्केट या मॉल में चली गई, किसी रिश्तेदार से मिल ली, शुकूक व शुबहात की बिना पर एकदम से तीन बार तलाक कह के उसको तो मैं समझता हूँ इस इन ये जो इलेक्शन है ख़ास तौर से यूपी का, जहाँ पर मुस्लिम ख़वातीन को न सिर्फ ये कि ट्रिपल तलाक से मतलब इस तलाक बिदअत से छुटकारा मिला है, काफ़ी हद तक एक खामोश वोटिंग मुस्लिम मर्द चाहे इतना वोट ना दें, कुछ परसेंटेज वोट उनका भी जाएगा योगी साहब को, लेकिन मुस्लिम ख़वातीन एक अच्छी तादाद में योगी साहब को वोट देंगी, क्योंकि उनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी में भी बेहतरी आई है। अलावा इसके कि एक बहुत ही मैं समझता हूँ मोतबर और सीरियस किस्म के पॉलिटिशियन हैं, वो वो अखिलेश साहब की तरह को लूज टॉक नहीं करते, ठीक है? बैलेंस उनका जो भी बोलते हैं बहुत ही नाप तोल के हर हर लफ्ज़ का इस्तेमाल करते हैं और मैं समझता हूँ कि उनकी और मुस्लिम जो विमेन है पॉलिटिकली एक अच्छी नेटवर्किंग है और बाकी देखिए रिजल्ट तो सारा ये तो देखिए 10 मार्च को आएगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि मुस्लिम विमेन का सपोर्ट ये जो योगी और मोदी साहब की एक डबल डेकर सरकार है, डबल डेक सरकार इसको डबल इंजन कहते हैं। मैं तो उसको डबल डेकर सरकार कहता हूँ क्योंकि डबल इंजन अभी कहीं ना कहीं डिस्कनेक्ट हो सकता है, लेकिन डबल डेकर डिस्कनेक्ट नहीं होती। तो मैं मेरा ख्याल ये है कि नताइज तो देखिए अब मैं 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 भी कहूँगा अल्लाह के हाथ में है, लेकिन अच्छी उम्मीद रखी रखी जानी चाहिए क्योंकि योगी साहब ने न सिर्फ मुस्लिम ख़वातीन के लिए, तमाम ख़वातीन के लिए, पूरे स्टेट के लिए बड़ा अच्छा काम किया, चाहे वो बिजली देनी हो, चाहे वो गन्ने की जो खेती हो उसमें किसानों की मदद करनी हो, या फिर ये कि सड़कें बनाई उन्होंने काफ़ी। मैं खुद जब दिल्ली से वहाँ जाता हूँ हापुड़ या मेरठ जाता हूँ, पहले मुझे ढाई तीन घंटे लगते थे, अब 40 से 50 मिनट में आप दिल्ली से हापुड़ मेरठ पहुँच जाएंगे। बड़े अच्छे फ्लाईओवर्स उन्होंने बना दिए। तो मैं ये सोचता हूँ नतीजा कुछ भी आए, योगी जी हारें या जीतें, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है। उन्होंने बड़ी ईमानदारी से और बहुत ही ये लगन के साथ काम किया है, फील्ड चाहे कुछ भी हो।
फिरोज साहब, आखिर में दो एक बातें मुसलमानों के जो रिश्ते हैं BJP और RSS के साथ, आज के दिन आपको कैसे दिखते हैं?
जी ताहिर भाई, मैं समझता हूँ देखिए BJP और RSS से मुसलमानों के जो रिश्ते हैं, मैं ये कहूँगा कि अ, रिश्ते तो अच्छे हैं, लेकिन होता क्या है, मुसलमानों को अब से नहीं, आज़ादी के बाद से ही ये कहकर बहलाया फुसलाया जाता है, भटकाया जाता है और भड़काया जाता है और आग लगाई जाती है उनके मुआशरे में और ज़हर घोला जाता है कि ए मुसलमानों, ये BJP और RSS तुम्हारे खून के प्यासे हैं, इनको तुम्हारी गर्दन चाहिए, इनसे बच के रहो। अरे पहले मैं भी ऐसे ही समझता था ताहिर साहब, क्योंकि ये नैरेटिव जो था, ये एक नैरेटिव आम नैरेटिव था। मैं पुरानी दिल्ली के मोहल्ला बल्ली मारान आहता काले साहब में रहा करता था, मैं भी ऐसे सोचता था। लेकिन जब अल्लाह ने तालीम से फैज़याब किया, गैर मुस्लिमों में बैठना हुआ, उनमें बहुत से जो थे वो संघी थे, बहुत से RSS को मानने वाले थे। तो मुझे लगा कि ये तो हमारे ही जैसे हैं और बहुत मेहनती लोग हैं और हमसे ज़्यादा मेहनत करने वाले हैं। और जब अ, मैंने मैंने परखा इनको, मैंने किसी फ़ॉल्स नैरेटिव पे भरोसा नहीं किया। तो काफ़ी मुसलमान मेरे जैसे हैं जो ये समझते हैं कि RSS और जो अ, जनसंघ है या BJP है, इन इन इनके लिए मुसलमान ऐसे ही हैं जैसे हिंदू भाई हैं, जैसे कोई और कौम है। और बल्कि मैं एक बात और इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग मैं अ, जोड़ना चाहूँगा कि वज़ीर आज़म मोदी ने अब से चंद साल पहले एक ज़बरदस्त वर्ल्ड सूफ़ी कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें अल्लाह के 99 जो नेम्स हैं, बाकायदा उनको पुकारा था। और यही नहीं <clears throat> शायद ही कोई दुनिया का ऐसा <clears throat> world leader होगा, ना वो ओबामा हैं, ना वो आपके जॉन एफ कैमे केनेडी हैं, ना ही बरतानिया के कोई वज़ीर आज़म या कोई वज़ वहाँ की वज़ीर आज़म हैं, जिनको इतने एज़ाज़ात मुस्लिम कंट्रीज़ की जानिब से दिए गए। 6 मुस्लिम कंट्रीज़ के बेस्ट अवार्ड्स यहाँ प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब को दिए गए, कोई तो बात है। और यही नहीं अ, सऊदी अरब में अ, बाकायदा रामायण का जो है तर्जुमा अरबिक में करके ब उसको बड़े अ, सर के ऊपर रख के उसको पेश किया गया। वज़ीर आज़म मोदी गए थे बड़ी इज़्ज़त और एहतराम के साथ और वहाँ का जो कौमी तराना जो गाया जाता है अरबिक में, उन्होंने बाकायदा जन गण मन हिंदुस्तान का कौमी तराना गाया और प्रोग्रेसिव लोग हैं ये। लेकिन अब जब हमारे हमारे मुस्लिम तबके को रिग्रेसिव बनाने के लिए हमारे अ, ओ ओवैसी बिरादरान हैं, उनकी तरह के और भी लोग हैं, मैं किस-किस के नाम लूँ? नाम लेने से कुछ नहीं होता, ऑपोज़िशन पार्टीज़ हैं, the so called secular parties. मेरा ख़्याल ये है कि इन तमाम पार्टीज़ में BJP एक अच्छी पार्टी है, ठीक है? और BJP का नस्बुलैन वही है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। और ये जो फ्रेज़ है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने 1956 में ये फ्रेज़ दी थी जब वो यूनाइटेड नेशंस की एक मीटिंग में बोल रहे थे, दिल्ली में हुई थी वो और इसी तरह के अल्फ़ाज़ उन्होंने इस्तेमाल किए थे, वो पूरी वर्ल्ड की बिरादरी के लिए। तो मुझे पता नहीं मोदी जी ने ये अल्फ़ाज़ वहाँ से लिए, लेकिन ये हिंदुस्तान जैसे मुल्क के लिए सबसे सही अल्फ़ाज़ हैं और मेरा ख़्याल ये है कि कि आहिस्ता-आहिस्ता, आहिस्ता-आहिस्ता ताल्लुकात BJP में, संघ में, मुसलमानों में बेहतरी की जानिब बढ़ रहे हैं और आगे मज़ीद बेहतर होंगे और जो एक अफ़वाह फैलाई जाती है कि BJP मुस्लिम मुखालिफ है, बिल्कुल गलत है और उसको हमारे जैसे लोगों ने तजर्बे के तजर्बे की बुनियाद पे भी ऐसा ही पाया।
बहुत शुक्रिया Firoz Bakht Ahmed भाई, आपने अपनी बहुत ही काबिल कदर जो आरा दी और हम आने वाले दिनों में भी आपके साथ जुड़े रहेंगे और चाहेंगे कि भारत के जो ये कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ हैं इन पर आपकी राय लेते रहें।
इंशाअल्लाह।
आज हमारे साथ शरीक होने का बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया ताहिर साहब और आपके चैनल को भी मैं मुबारकबाद देता हूँ कि दामे, दरमे, कदमे, सुखने आप वर्ल्ड पीस के लिए काम कर रहे हैं and specially peace between Muslims and the entire world including India.
बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूज़ बातचीत सुन रहे थे Firoz Bakht Ahmed साहब की, जो भारत की एक जानी पहचानी हस्ती हैं, वहाँ के मुस्लिम कम्युनिटी के वन ऑफ द लीडर्स हैं। आप हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इस पर डोनेट के बटन को क्लिक करेंगे तो आप हमें कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं।